हेलो गाइस, मेरा नाम है रवि और स्टडी ग्लो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर युद्ध लड़ी जाती है तो उसमें दो चीजें सबसे जरूरी है। पहला एफिशिएंसी, मतलब एफिशिएंसी से लगातार हम क्या करें, हिट करें टारगेट को, ताकि जो आने वाले मिसाइल हैं, ड्रोन हैं, उनसे हम बच सकें। दूसरा है कॉस्ट, जिस कॉस्ट पे हम हिट कर रहे हैं टारगेट को, जितने पैसे में हम लगा रहे हैं एक टारगेट को हिट करने में, वो कॉस्ट क्या है। ये दोनों अपने आप में बहुत ज़्यादा मायने रखती हैं। आपको दोस्तों पता है कि हर देश इस वक्त लेजर वेपन का यूज कर रहा है। पहले अमेरिका के पास था, इजराइल ने तो करके दिखाया, फिर ब्रिटेन ने भी दिखाया, भैया हमारे पास भी है, हमारे पास भी है। हर कोई देश दिखा रहा है। तो जाहिर सी बात है भारत कैसे पीछे रह सकता है, क्योंकि और कोई देश एक बार युद्ध लड़े चाहे ना लड़े, चाइना लड़े चाहे ना लड़े, लेकिन भारत ने युद्ध लड़ा है और आने वाले वक्त में हमें इसकी ज़रूरत पड़ सकती है। और इसीलिए दोस्तों जो हमारे डीआरडीओ है, ठीक है, जो हमारे साइंटिस्ट है, लगातार इस पे काम कर रहे थे। और यहाँ पे जो DURGA-2 है, यानी कि जो लेजर वेपन सिस्टम है, उस पर इन्होंने क्या किया है, सफल टेस्टिंग किया है। क्योंकि इन्हें हम कहाँ करेंगे डिप्लॉय, चाइना बॉर्डर के पास डिप्लॉय करेंगे, पाकिस्तान बॉर्डर के पास डिप्लॉय करेंगे। और सिर्फ यही नहीं, इन्हें हम क्या करेंगे दोस्तों, जो हमारे लड़ाकू विमान है इसके अंदर भी इन्हें हम लगा सकते हैं, ठीक है, जो हमारे कैरियर हैं उनके अंदर भी वहाँ पर हम लगा सकते हैं, ताकि हम इनकी आसानी से, ताकि हम आसानी से सुरक्षा कर सकें। दोस्तों ये जो वेपन है, जैसे मैं भी बात करूंगा जो DURGA-2 वेपन है, ये क्यों इतना इंपॉर्टेंट है, तो मैंने आपको बताया कि इसमें सिर्फ बिजली की आपको जरूरत है, आपको ना मिसाइल की जरूरत है ना मटेरियल की जरूरत है, आपको सिर्फ और सिर्फ बिजली की जरूरत है। यानी कि अगर एक ऐ-, कोई भी देश इसको बनाता है, इसको बनाने में सफल हो जाता है, तो उसको यूज करने में बहुत खर्चा ले-, नहीं लगने वाला है। वो सिर्फ बिजली से इसका यूज करके वो आराम से काम कर सकता है। यही इस वेपन की सबसे खास बात है। दोस्तों मैं आपको बताऊं, जैसे ब्रह्मोस मिसाइल है, तो ब्रह्मोस मिसाइल का जो कॉस्ट है लगभग 10 करोड़ के ऊपर चला जाता है। आप समझिए इतना ज़्यादा ये खर्चीला है। वहीं पे आयरन डोम की अगर हम बात करें, उनमें जो मिसाइलें हैं वो भी काफ़ी महंगी हैं, बहुत महंगी हैं। एक एक दिन का खर्चा जो आता है बिलियन बिलियन डॉलर चला जाता है एक एक दिन का, युद्ध में इतना सारा पैसा लगता है। लेकिन वहां पे अगर आप ऐसी टेक्नोलॉजी डेवलप करते हैं तो एक स्ट्राइक में सिर्फ पाँच डॉलर, कल्पना करिए 3 से 5 डॉलर रुपए खर्च होते हैं, यानी चार सौ पाँच सौ रुपये। तो आप कल्पना करिए ये कितना ज़्यादा, कितना बड़ा ये डिफरेंस क्रिएट करता है। और इसीलिए दोस्तों इंडिया लगातार इस पे काम कर रहा है, लगातार गवर्नमेंट पैसे भी फंड कर रही है कि इसको जितनी मात्रा में बना सकते हो, जितना एफिशिएंट इसको बना सकते हो बनाओ, ठीक है दोस्तों। और आने वाले वक्त में हम देखेंगे कि जो हमारा जो DURGA-2, अ, जो प्रोजेक्ट है, आने वाले वक्त में आप देखेंगे कि ये प्रोजेक्ट और भी बड़ा होगा, यानी कि इसकी जो एफिशिएंसी है वो और ज़्यादा होगी, नंबर ऑफ वेपन्स और ज़्यादा होंगे, क्योंकि हमें ज़्यादा नंबर ऑफ वेपन्स की जरूरत है। यहाँ पे आर्मी ने डिमांड भी की गवर्नमेंट से कि हमें ऐसे वेपन्स ज़्यादा चाहिए, तो जिसकी वजह से आर्मी को फंड करना पड़ा और बहुत कम टाइम के अंदर उनको फंड करना पड़ा, क्योंकि अगर युद्ध होंगे तो यही वेपन्स हमारे रियल में काम आएंगे। दोस्तों अब जो युद्ध का नजरिया है ना वो बदल चुका है। अब ऐसे वेपन्स पे काम किया जा रहा है जो सस्ते हों, जो एफिशिएंट हैं। जैसे ड्रोन पे काम किया जा रहा है, बहुत सारे ऐसे लॉन्चर बनाए जा रहे हैं, ठीक है, जो काफ़ी सस्ते हैं, काफ़ी एफिशिएंट हैं।
टैंक का युद्ध में अगर देखें तो रोल धीरे धीरे खत्म हो रहा है, ठीक है। टैंक उतनी यूजफुल नहीं रह गए, जैसे आपने यूक्रेन और इजराइल में देखा, ठीक है, या रसिया में देखा युद्ध, तो वहाँ पे हमने देखा होगा टैंक बहुत ज़्यादा काम के नहीं रह गए, उनको लॉन्चर से ही खत्म किया जा रहा है। ड्रोन, ये सब चीज़ें जो हैं दोस्तों बहुत तेज़ी से आ रहे हैं, ठीक है। तो जाहिर सी बात है आने वाले वक्त में अटैक भी किससे होगा, ड्रोन से होगा, लॉन्चर से होगा, तो उनको रोकने के लिए भी हमें कुछ चाहिए, डिफेंस सिस्टम हमें चाहिए, क्योंकि ठीक है आप अटैक करते हैं, लोगों को मारते हैं, लेकिन सबसे जरूरी है हमें हमारे सैनिकों को बचाना, उसके लिए डिफेंस सिस्टम हमारा तगड़ा होना चाहिए। और इसीलिए दोस्तों भारत हम कहें यहाँ पे काम कर रहा है। दोस्तों जो दुर्गा नाम है, ठीक है, वो तो ईश्वर के नाम पे रखा ही गया है, लेकिन इसका जो फुल फॉर्म है directional under unrestricted ray gun, ठीक है, एरे करके ये नाम है जिसको ये रखा गया है, ठीक है। ये काफ़ी वक्त से दोस्तों इस पे काम हो रहा था, लेकिन हमने धीरे धीरे यहाँ पे सफलता पाई है। जो दोस्तों जो सिस्टम है, जो जो मैकेनिज्म इसमें लगा है, उस मैकेनिज्म का क्या नाम है, इसका नाम है indigenous integrated drone detection and interdiction system, जिसको I D D I S भी यहाँ पे कहा जाता है। अब दोस्तों इसकी क्षमता की हम बात करें तो ये ज़्यादा नहीं है, दो किलो वाट से लेके लगभग दस किलो वाट तक है। यानी कि इसमें जो हम पल्सेस पैदा करेंगे उसमें जो एनर्जी चाहिए, जो पल्स हमको मिलेंगे, ठीक है, वो इतनी एनर्जी की होंगे। अब यहाँ पर दोस्तों मैंने कहा कि दो किलो से दस किलो वाट, इसका क्या मतलब है? इसका दोस्तों मतलब ये है कि इसके दो रेंज हैं, ठीक है, एक सॉफ्ट रेंज है, एक हार्ड रेंज है, ठीक है। हार्ड रेंज में क्या होता है दोस्तों कि हमें ज़्यादा ऊर्जा चाहिए होती है, ठीक है, क्योंकि हमें नज़दीक भले ही, जैसे देखिए हार्ड रेंज में क्या होगा कि हम ज़्यादा दूर तक इंपल्स नहीं भेज पाएंगे, लेकिन जो हार्ड रेंज है वो नज़दीकी रेंज में क्या करेगा, हिट करेगा, लेकिन वहाँ पे हमें ज़्यादा एनर्जी चाहिए, ज़्यादा चाहिए, ज़्यादा पावर चाहिए, ठीक है। तो हार्ड रेंज जो है, जाहिर सी बात है, अगर हार्ड है मतलब हमें ज़्यादा ऊर्जा चाहिए तो ज़्यादा दूर तक नहीं जा सकता है। इसीलिए दोस्तों आप देखेंगे जो हार्ड रेंज यहाँ पे है लगभग आठ सौ मीटर का है, और जो सॉफ्ट स्किल है, ठीक है, जो मतलब शॉर्ट जो, जो लंबे रेंज का है वो कितना है, पाँच से लेकर आठ किलोमीटर है। यानी कि जब रेंज लंबा होगा तो यहाँ पे जो एनर्जी लगेगी दो किलो वाट से लेकर तीन चार किलोमीटर, तीन चार किलो वाट तक, और जो हार्ड रेंज है, ठीक है, जो आठ सौ मीटर का है, तो यहाँ पे एनर्जी ज़्यादा लगेगी। ये अभी किस चीज़ के लिए बनाया गया है? अभी दोस्तों ये इस चीज़ के लिए बनाया गया कि हम ड्रोन को कैसे रोकें। मेन इसका अभी यही एक मकसद है कि हमें ड्रोन को रोकना है, ठीक है। आने वाले वक्त में जो अगला इसका प्रोजेक्ट होगा, अगले प्रोजेक्ट में क्या होगा दोस्तों कि हमारा प्लान ये होगा कैसे हम धीरे धीरे इसको इतना डेवलप कर लें कि जैसे कम से कम ये जो रेंज है सौ किलोमीटर तक पहुंच जाए, ताकि जो मिसाइलें आती हैं उनको भी हम यहाँ पे रोक सकें, ठीक है दोस्तों। इसीलिए देखिए हमने कहीं ना कहीं जो ये जो प्रोजेक्ट है इस पर धीरे काम हुआ है, ठीक है। हमें मतलब जब और देश से काम कर रहे थे तो हमने इस पर थोड़ा धीरे धीरे काम किया। इसीलिए आप देखेंगे कि जो और देश है जैसे इजराइल है, अमेरिका है, ब्रिटेन है, उन जैसा लेजर वेपन बनाने के लिए हमें थोड़ा सा वक्त चाहिए, उस रेंज का बनाने के लिए, उस पावर का बनाने के लिए हमें थोड़ा सा वक्त चाहिए। इसीलिए दोस्तों यहाँ पे जो गवर्नमेंट है उन्होंने इनको टाइम, मतलब जो इन्होंने लगभग पाँच साल का प्लान रखा है, पाँच साल के प्लान में आने, पाँच साल के प्लान में दोस्तों ये होगा कि लगभग ये तीस किलो वाट का जो लेजर वेपन है ये तैयार कर लेंगे, तीस से लेकर सौ किलो वाट के रेंज में, ठीक है। लेकिन उसमें थोड़ा सा वक्त लगेगा, ठीक है, उस टेक्नोलॉजी को बनाने में यहाँ पे वक्त लगेगा।
ठीक है दोस्तों। दोस्तों ये प्रोड्यूस किस, किसके द्वारा किया गया है? ये डीआरडीओ और भारत इलेक्ट्रॉनिक्स के द्वारा यहाँ पे इसको बनाया गया है। और आने वाला जो मैंने कहा ना, जो आने वाला रेंज होगा वो इन्हीं के द्वारा यहाँ पे बनाया जाएगा। और मैंने एक चीज़ आपको बताई थी कि ये आ, मतलब जो लड़ाकू विमान है उनके अंदर भी डिप्लॉय किया जा सकता है, बॉर्डर पे भी डिप्लॉय किया, किया जा सकता है, और जो कैरियर है वहाँ पे भी हम इसको आसानी से लगा सकते हैं। यही इसकी सबसे खास चीज़ है। अब दोस्तों यहाँ पे हम देखें कि आखिर गवर्नमेंट ने कितना फंड किया है, तो यहाँ पे दोस्तों आर्मी जो थी उन्होंने काफ़ी थोड़ा सा प्रेशर डाला कि हमें ज़्यादा वेपन्स चाहिए। तो गवर्नमेंट ने 27 वेपन्स के लिए यहाँ पे लगभग 400 करोड़ रुपए यहाँ पे खर्च किए हैं, ठीक है। और जैसा मैंने बताया था कि इस प्रोजेक्ट में एक मिशन और भी दिया गया है जिसमें 3 से लेके 5 साल तक काम होगा, जिसमें हम 30 से लेके 50 किलो वाट तक हम इस पे काम करेंगे, यानी कि 100 किलो वाट तक भी हम यहाँ पे पहुँच सकते हैं। आने वाले वक्त में पता चलेगा कि कितने रेंज का इसे हम बनाते हैं। दोस्तों ये जो सिस्टम बना है, लेजर सिस्टम बना है, ये माइक्रोवेव लेजर सिस्टम है, यानी कि जो पल्सेस ये पैदा करेगा वो माइक्रोवेव के फॉर्म में होगा। इससे क्या होगा, इसको दोस्तों इसको देखना भी थोड़ा सा मुश्किल होता है, क्योंकि जो माइक्रोवेव होते हैं वो काफ़ी हल्के होते हैं, तो उनको देखना डिटेक्ट करना भी काफ़ी मुश्किल होता है। इसीलिए हम ये भी कह सकते हैं कि अभी जो जैसे आयरन डोम, जो, जो जो आयरन बीम है उन सबसे थोड़ा सा ये बेहतर भी साबित होगा, ठीक, क्योंकि उनको, इनको डिटेक्ट करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है। जो मिसाइलें आएंगी, जो ड्रोन आएंगी, उनको, उनके ऊपर अटैक करना काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे हमारे लिए फ़ायदेमंद होगा। अब दोस्तों हम अमेरिका की बात करें तो अमेरिका के पास भी काफ़ी ज़्यादा ऐसी जो लेजर सिस्टम है काफ़ी ज़्यादा है, और उनका रेंज आप जान के हैरान होंगे, जो उनका रेंज है एनर्जी के सेक्टर में वो कितना है, 300 किलो वाट से लेके 500 किलो वाट तक। तो आप समझ सकते हैं कि इनके जो इम्पल्स है काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है, यानी कि जो बैलिस्टिक मिसाइल है इन सबको ये ख़त्म कर सकते हैं, जो विमान है बड़े-बड़े उनको ख़त्म कर सकते हैं, जो लड़ाकू विमान है उनको भी ये आराम से ये ख़त्म कर सकते हैं। और ये भी जैसे दो, दोस्तों अगर आप देखेंगे ये भी लड़ाकू विमान, कैरियर, इन सब में ये डिप्लॉय कर चुके हैं, ठीक है। अब दोस्तों हम ये बात कर लेते हैं कि आखिर ये जो लेजर वेपन है कैसे काम करता है। ये दोस्तों सिंपल सा यहाँ पे फिजिक्स है, उसी पे ये काम करता है। जैसे मान लीजिए कि बहुत सारे मॉलिक्यूल्स हैं, ठीक है, एटम मॉलिक्यूल्स हैं, ये क्या होते हैं अपने की बेसिक स्टेट में होते हैं, ठीक है। हम जब इनको क्या करते हैं बहुत सारा एनर्जी देते हैं, तो इस एनर्जी की वजह से जो हम इलेक्ट्रिसिटी देते हैं उसकी वजह से क्या होता है कि ये जो मॉलिक्यूल्स हैं ये अपने इनिशियल स्टेट से हायर स्टेट में जाते हैं, ठीक है। और हायर स्टेट में जाने के बाद क्या होता है कि जैसे ही मान लीजिए कि हमने एनर्जी थोड़ा सा रोका तो क्या होंगे, फिर से ये अपने इनिशियल स्टेट में आना चाहेंगे, और उस दौरान ये क्या करते हैं दोस्तों, यहाँ पे लेजर पैदा करते हैं, इंपल्स पैदा करते हैं, ठीक है, रेज पैदा करते हैं। और वही रेज क्या होते हैं दोस्तों, जब इकट्ठा होकर सीधे रास्ते पे जाते हैं, ठीक है, यहाँ पे, तो उसी को हम लेजर बोलते हैं। यानी कि कॉन्सेंट्रेटेड ये रेज यहाँ पे होते हैं जो एक साथ निकलते हैं, उन्हीं को यहाँ पे लेजर बोला जाता है, ठीक है। तो ये सिंपल मैकेनिज्म पे काम करते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे जैसे माइक्रोवेव हमने पैदा किया है, तो यानी कि हमने ऐसा मॉलिक्यूल चुना है, ठीक है, जो सिर्फ माइक्रोवेव ही पैदा करेगा और उतनी मात्रा में हमने एनर्जी दी है, यानी कि मॉलिक्यूल्स, ठीक है, जो हम एटम मॉलिक्यूल चुन रहे हैं वो, या जो गैस है वो, ठीक है, और बिजली की मात्रा को हम क्या कर सकते, क्या कर सकते, मतलब सेट करके अलग-अलग वे में हम एनर्जी पैदा कर सकते हैं। इसीलिए दोस्तों जो लेजर बीम सिस्टम है इसमें कई सारा नाम आता है, जैसे कोई बोलता है हायर एनर्जी बीम, ठीक है, कोई बोलता है माइक्रोवेव। तो ये इन्हीं का डिफरेंस है कि हम कैसे गैस यूज करते हैं और कैसे इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पे यूज करते हैं, उसी के हिसाब से हम रेज पैदा कर पाते हैं। तो दोस्तों अभी भारत जो पैदा कर रहा है वो माइक्रोवेव पैदा कर रहा है, आने वाले वक्त में ये और तरह के रेज पे ये काम करेंगे। तो दोस्तों ये छोटा सा लेक्चर था, अगर ये आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much.